Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे milk powder से पेड़ा, और वो भी वो वाला milk powder है जो आंगनवाड़ी में फ्री मिलता है, क्योंकि बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने कमेंट किया था कि जो आंगनबाड़ी में फ्री वाला जो milk powder मिलता है क्या उसका हम पेड़ा या बर्फ़ी बना सकते हैं या नहीं। तो बिल्कुल आप बना सकते हैं। इस वीडियो में मैंने उसी milk powder का यूज़ किया है, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई चाहिए, थोड़ा सा दूध चाहिए। थोड़ा सा दूध में एक गिलास या फिर एक कप आप ले सकते हो दूध, जितना भी आपको बनाना हो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद 300 ग्राम हमें milk powder चाहिए। एक कप दूध लिया, मतलब कि 250 ग्राम तो मिल्क, मिल्क है हमारे पास, 250 एम एल, और 300 ग्राम हमारे पास milk powder है, ये वही वाला milk powder है। उसके बाद हमने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा घी, क्योंकि इस वाले milk powder में थोड़ा सा फैट कम होता है, तो दो चम्मच घी डाल दे काफ़ी रहेगा। और 100 ग्राम डालना है इसके अंदर चीनी। मैंने 100 ग्राम डाला है, वैसे हलवाई के हिसाब से तो थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला जाता है, मतलब जितना milk powder हो उसका हाफ डालना होता है चीनी। तो हमारे पास 300 ग्राम milk powder था, तो उस हिसाब से 150 ग्राम हमें डालना चाहिए था चीनी, लेकिन 150 ग्राम हमने नहीं डाला है, थोड़ा सा कम डाल दिया ताकि मीठा थोड़ा सा कम रहे, मतलब कि 100 ग्राम डाल दिया हमने। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स करना है। जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए तब हमें गैस को ऑन करना है। अभी गैस मैंने ऑन नहीं किया है और स्टार्टिंग में आपको भी गैस ऑन नहीं करना है। सारी चीज़ें नॉर्मल टेम्परेचर पे हैं अभी, तो ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर दूध थोड़ा सा गर्म होगा तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा, इसलिए नॉर्मल दूध लेना है या ठंडा दूध भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मिक्स करने के बाद ही हमें ये गैस को ऑन करना है, वो भी लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे गैस को ऑन कर दिया है। अब इसे हमें धीरे धीरे करके पकाना है। लो फ्लेम पर करीब पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा इसको पकाने में, और बिल्कुल लो रखना है क्योंकि ये कभी-कभी क्या होता है कि जल भी जाता है, तो गैस को हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना करें। जैसे जैसे ये गर्म होता जाएगा ये बिल्कुल गाढ़ा होने लग जाएगा और एकदम डो जैसा बन जाएगा। तो करीब सात मिनट में ये टोटल डो जैसा बन के रेडी हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। करीब दो तीन मिनट इसको पकाते हुए हो ही चुके हैं, तो ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है। ये देखिए अभी ये बिल्कुल खोया जैसा मावा वाला टेक्सचर लग रहा है, लेकिन जब इसको दो तीन मिनट और पकाएंगे तो ये बिल्कुल इस तरह से डो जैसा बन जाएगा और इसका कलर भी पूरा वाइट रहेगा, मतलब इसमें ब्राउननेस बिल्कुल भी नहीं आएगी और ये बिल्कुल प्योर वाइट एकदम पेड़ा लगेगा। या फिर आप इसका बर्फ़ी भी बना सकते हो, इसे आप ट्रे में फैला देना तो बिल्कुल अच्छे से बर्फ़ी बन जाएगा। या फिर इसको आप डो जैसा कुछ भी बना सकते हो, मतलब पेड़े जैसा, या फिर किसी भी शेप में मावा के टेक्सचर में अलग-अलग बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, तो जो भी बनाएंगे सब उसका बन ही जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, ऐसे थोड़ा सा चेक करना है। जब लास्ट में बिल्कुल डो जैसा बनने लग जाए तब इसको ऐसे गोल गोल घुमा के अपने हाथों में देखना है। अगर ये बिल्कुल परफेक्ट आपके हाथों में घूम रहा है, आपके हाथ में नहीं चिपक रहा, तो इसका मतलब यह है कि बिल्कुल रेडी है। गैस को बंद कर देना है। अब इसे ठंडा करके हमें एक बटर पेपर या फिर किसी थाली या किसी टेबल पर इसको अच्छे से फैलाना है। इसको बेल के जैसे जो भी पीसेस में आपको पसंद है वैसे आपको कट कर लेना है, या फिर आप इसे हाथ से वन बाय वन पीसेस भी बना सकते हो। आप चाहे किसी भी टाइप का पेड़ा प्रेस वगैरह यूज़ कर सकते हो, या फिर हाथ से बना सकते हो, या फिर इस तरह का रिंग कटर भी यूज़ कर सकते हो। तो जो भी आपके पास है आप इसे यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ये रिंग कटर है तो मैं इससे रिंग कटर से इसको पेड़े जैसा शेप में कट कर लूँगा। जैसे छोटे छोटे पेड़े होते हैं उसी हिसाब से हम इसको कट कर लेंगे। और कट करने के बाद जो बाकी का बचा हुआ रहेगा वो भी हम दोबारा से इसको बेल के दोबारा शेप में हम ऐसे ही कट कर लेंगे। तो ये हमें थोड़ी देर प्लेट में रखना है। चाहो तो थोड़ा सा फ्रिज में भी रख सकते हो ताकि टाइट हो जाए। वैसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी देर हम इसको ऐसे ही रखेंगे तो ये टाइट हो जाएगा। उसके बाद जो बचा हुआ है उसे भी हम कट कर लेते हैं। ऐसे ही सेम शेप में बना रहा हूँ, आप चाहो तो अलग अलग तरीके से किसी भी डिज़ाइन का शेप दे सकते हो, कुछ भी बना सकते हो। अलग अलग तरीके से इसको बर्फ़ी की तरह फैला के बर्फ़ी भी बनाया जा सकता है। इसके बाद इसको डेकोरेशन के लिए थोड़ा सा मैंने ऊपर से चांदी का वर्क लगाया है जो हलवाई यूज़ करते हैं, और थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर ड्राई फ्रूट, पिस्ता वगैरह या फिर कटे हुए पिस्ता, बादाम वगैरह कुछ भी आप इसके ऊपर लगा सकते हो। अब ये बिल्कुल रेडी है, आप यहाँ पे देख ही सकते हो, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट और बहुत ही परफेक्ट देखने में लग रहा है, जैसे हलवाई की दुकानों पे होता है सेम टू सेम तरीके से। तो जब भी आपका मीठा खाने का मन करे आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। सिर्फ milk powder से बन जाता है, दूध की जगह पे आप पानी का भी यूज़ कर सकते हो। जो हमने स्टार्टिंग में दूध डाला है उसकी जगह पानी भी डालेंगे तब भी चल जाएगा। अभी मैं आपको तोड़ के दिखा रहा हूँ, इसका टेक्सचर आप देख ही पा रहे हैं। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो जो नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं कैसी लगी और कौन-कौन सी रेसिपी आगे भी बनानी है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.